Hello guys, कैसे हैं आप सब। आज की H T M L series के tutorial में आज हम देखेंगे H T M L five tables tag के बारे में। तो tables tag क्या होते हैं? ये जो होते हैं डेटा को टेबुलर फॉर्म रो और कॉलम के रूप में ये आपको शो कराते हैं। और एक रो के अंदर कई सारे कॉलम होते हैं। और जो table का डेटा हम जब उसमें लिखते हैं, जो table का जो टैग होता है, तो table tag के अंदर टी आर जो table रो को प्रदर्शित करता है, और जो टी डी जिसका फुल फॉर्म होता है table डेटा, और ये जो टी एच है उसे कहते हैं table हेडिंग्स। तो ये सब इसमें यूज होते हैं। और जो table रो जो होते हैं, table रो जो होते हैं वो तो टी आर है यहाँ पर, और जो table हेड होते हैं टी एच जो होते हैं वो ऑलरेडी बोल्ड होते हैं और सेंटर्ड होते हैं। आप इसे देखेंगे अभी एग्जाम्पल पे। मैंने यहाँ पर क्या किया है, फोल्डर पे H T M L five का जो फोल्डर है टेबल्स में, वहाँ पर index dot H T M L करके एक फाइल बनाया है, उसे मैंने वी एस कोड में यहाँ पर खोला हुआ है। अगर आप देखेंगे table tag यहाँ से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर से, और यहाँ पर से वो table tag लास्ट में क्लोज हो रहा है। बॉडी के जस्ट नीचे में table tag स्टार्ट किया है और यहाँ पर बॉडी के जस्ट पहले ये पूरा क्लोज हो गया। तो table tag के अंदर मैंने कहा कि टी आर है, टी आर जो है table रो होता है यहाँ पर, और table रो के अंदर हमने लिखा है टी एच जो table हेड को प्रदर्शित करता है। तो देखिए first name, last name, location, एक टी एच के अंदर दो टी एच, तीन टी एच यहाँ पर मैंने लिया है। ब्राउजर में सबसे पहले आप अगर इसे देखेंगे तो सबसे पहला वाला है ये फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और लोकेशन। जैसे कि मैंने कहा टी एच जो है वो बोल्ड होता है और उसका जो अलाइन है वो सेंटर होता है। आपको पहले सेकंड इस वाले में समझ नहीं आ रहा होगा, लेकिन थर्ड वाले में आप देखिए, थर्ड वाले में जो है ये बोल्ड है और एकदम सेंटर्ड है टी एच जो होता है। बट जो टी डी होता है यहाँ पर, एक एक रो यहाँ पर टी आर से टी आर ये खत्म हो गया, एक table रो हो गया। अब उसके बाद सेकंड रो जो यहाँ पर चालू होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देखिए ये वाला कैसे आया, ये वाला जो सेकंड वाला जो दिख रहा है यहाँ पर अगर आप देखेंगे टी आर यहाँ पर से स्टार्ट हुआ, तो टी डी के अंदर मैंने लिखा यहाँ पर शिवम, फिर टी डी के अंदर मैंने लिखा यहाँ पर तिवारी, टी डी के अंदर लिखा मैंने दुर्ग यहाँ पर। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो वो कैसे हो रहा है, शिवम, तिवारी और दुर्ग। तो ये एक टी आर के अंदर ये तीन टी डी हुए, ये टी डी पहला टी डी, दूसरा टी डी, फिर ये वाला ये तीसरा टी डी। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे सेकंड वाला, सेकंड वाले में भी ऐसी टी आर स्टार्ट हुआ है, टी आर यहाँ पर क्लोज हुआ है, और यहाँ पर आप देखिए ये टी डी, टी डी के अंदर तीन टी डी के अंदर तीन डाटा, शुभम शर्मा भिलाई। यहाँ पर देखिए जैसे कि ये पहला टी डी, दूसरा टी डी, तीसरा टी डी, और ये टी आर टी आर के अंदर है यहाँ पर। तो जो टी डी होते हैं उसमें आप इमेजेस, H T M L के सारे एलिमेंट्स और लिस्ट टैग, ये सबको भी आप टी डी जो table डेटा के अंदर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और table डेटा जो होते हैं बाय डिफ़ॉल्ट रेगुलर टेक्स्ट होते हैं और लेफ्ट अलाइंड होते हैं। देखिए यहाँ पर table डेटा जो है td वो रेगुलर टेक्स्ट होते हैं और लेफ्ट अलाइंड होते हैं। इसे हम सीक्वेंस में दिखा सकते हैं और td के अंदर ही हम अपने डेटा को लिखते हैं। देखिए यहाँ पे अब table हेडर, बॉडी और फुटर ये क्या होता है। Table can be divided into three portion. तीन प्रकार से अपने table के स्ट्रक्चर को हम डिवाइड करते हैं। तो देखिए पहले होता है thead. thead जो होता है एक सेपरेट table हेडर होता है, और टी बॉडी जो इंडिकेट करता है मेन बॉडी को, और टी फुट जो होता है वो अपना table फुटर को वो दर्शाता है। ठीक है, अब आप देखिए यहाँ पर जो है इस वाले एग्जाम्पल पे ये जो पहला रो है, ये जो पहला रो आपको जो दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पर देखिए first name, last name, location. तो th के अंदर हम क्या कर देंगे, यहाँ पे जस्ट table के नीचे हम क्या करेंगे, यहाँ पर th table head यहाँ पर हम लगा देंगे। ये html का एक पार्ट है, H T M L five का ये पार्ट है। पहले हम html में ये यूज़ नहीं करते थे। तो यहाँ पर जस्ट यहाँ पे जस्ट आप tr के बाद इसे बंद कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे टी बॉडी क्या होता है। तो टी बॉडी जो होता है, ये यहाँ पर टी बॉडी आप लिखिए, ये बॉडी, और इसे जो है सबसे लास्ट पे आप यहाँ पे क्लोज कर देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे इसे क्लोज किया ये वाले पे, जहाँ तक हमारा जो मेन कंटेंट है, मेन डेटा है, वहाँ के बाद इसे हम क्लोज कर देते हैं। और यहाँ पर जो लास्ट है, जो फुटर, जो डिस्क्रिप्शन मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ये यहाँ पर देखिए there is all names, तो ये मैंने लास्ट पे लिखा हुआ है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, टी फुट आप यहाँ पर यूज़ करेंगे और आप देखेंगे कि जैसे ही मैंने इसे आखिरी पे, जैसे ही मैंने ये किया यहाँ पे, तो आप अगर जाके देखेंगे तो कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं आया। कोई डिफरेंस इसलिए नहीं आया क्योंकि वो ये जो है ब्राउज़र को ये बताता है कि कौन सा हेडर है, कौन सा फुटर है और कौन सा आपका डाटा है। जैसे यहाँ पर देखिए ये आपका टी हेडर का काम कर रहा है, ये वाला जो है वो टी बॉडी का काम कर रहा है, मतलब आपका पूरा कंटेंट यहाँ पे है। और यहाँ पर जो लास्ट वाला आप डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं, ये वाला जो है ये टी फुट का काम कर रहा है, मतलब table फुटर का ये काम कर रहा है। H T M L table with border ये क्या होता है? तो H T M L table with border इसे लिखने के टू टाइप्स हैं। एक आप देखेंगे border attribute of table in H T M L और एक होता है border property in C S S. तो अगर आप देखेंगे एग्जाम्पल पे, ये जो बॉर्डर आपको दिख रहा है यहाँ पे, जो डेटा के जो चारों तरफ से आया है, अगर मैं इसको यहाँ पर से हटा देता हूँ, ये यहाँ पर, तो आप देखेंगे कि वो कुछ ऐसा दिखता है, ऐसा।
तो इसलिए मैंने इसे यहाँ पर लिखा है। तो बॉर्डर वन जो है हम लिख रहे हैं वो पहले हम ऐसे ही लिखते थे H T M L में जब हम काम करते थे, तो वन मतलब वन पिक्सल। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखिए ये बॉर्डर आ गया है। लेकिन आप जो हैं इसको हटा के हम रिकमेंडेड अभी करेंगे H T M L five में कि आप C S S property का यूज़ करें। अगर C S S आपको नहीं पता है तो वो थोड़ा सा मतलब आप इस वाले टैग को याद रखिए, स्टाइल टैग के अंदर हम कुछ ऐसा लिखते हैं और सिंपली हम क्या करेंगे, जो table में हमने जो बॉर्डर दिया था उसे यहाँ पर सिंपली यहाँ पर ऐसे कुछ करेंगे। table जो हमने यहाँ पर लिख दिया है और table के बाद हमने जो है यहाँ पर बॉर्डर बॉर्डर यहाँ पर one P X solid black या रेड। जैसे ही हमने ये इसे C S S लिखा, आप देखेंगे कि वो रेड कलर में आ गया। अब यहाँ पर वो तो table आया रेड कलर में। अब table के बाद अगर हमें td में भी चाहिए तो जस्ट यहाँ पर कॉमा दीजिए, td के लिए भी ये लागू हो जाएगा। तो td और th के लिए भी हमें करना है, तो th यहाँ पर जैसे ही हमने ये लिखा तो जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे देखिए यहाँ पर ये आ गया। तो देखिए बॉर्डर जो है वो थोड़ा मोटा दिख रहा है। अगर इसको सही करना है तो आप सिंपली बॉर्डर कोलैप्स आप यहाँ पर लिखेंगे तो बॉर्डर कोलैप्स लिखने से यहाँ पर आप देखेंगे ब्राउज़र में जाके, तो ब्राउज़र में जाके आप देखेंगे तो कुछ ऐसा दिख रहा है। आप चाहे तो इसे ऐसा भी लिख सकते हैं, बॉर्डर स्पेसिंग एक प्रॉपर्टी होती है बॉर्डर की, S P A C I N G. अगर आपको C S S का भी ये समझ में नहीं आया तो आने वाली आगे सीरीज में हम C S S के बारे में पूरा पढ़ेंगे। पहले यहाँ पर तो यहाँ पर आप बॉर्डर स्पेसिंग को सिंपली जीरो पिक्सल अगर आप लिखेंगे तो यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो कुछ वो ऐसा दिखने लग जाएगा। आगे हम देखते हैं H T M L table with cell padding. अगर आपको पैडिंग देना है अपने table हेडर और table डेटा में तो उसके दो टाइप के आप तरीके देख सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर यूज़ करेंगे पैडिंग प्रॉपर्टी, C S S की जो होती है पैडिंग प्रॉपर्टी, उसे हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो सिंपली आप यहाँ पर देखिए, एग्जाम्पल पे हम चलते हैं। एग्जाम्पल पे आप देखिए कि ये जो डेटा है, ये जो डेटा है उसके चारों तरफ देखिए स्पेस नहीं है उतना। आप देखिए यहाँ पर शुभम लिखा हुआ है, यहाँ पर शिवम लिखा हुआ है, यहाँ पर फर्स्ट नेम लिखा हुआ है, यहाँ पे स्पेस नहीं है, वो एकदम ऐसे मतलब ऐसे लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर स्पेस कुछ नहीं है। तो वहाँ पर स्पेस लाने के लिए आपको जो है वो पैडिंग का यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पर पैडिंग जो है यहाँ पर देखिए टी एच और टी डी में देखिए यहाँ पर पैडिंग दिया गया है, पैडिंग यहाँ पर दिया गया है। अगर आप उसे यूज़ करेंगे यहाँ पे, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ टी एच और टी डी के बारे में, उसमें अगर मैं पैडिंग देता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पर देखिए पैडिंग मैंने दे दी टेन पिक्सल, टेन पिक्सल मैंने यहाँ पर दी। जैसे ही आप इसे ब्राउज़र पे अगर देखेंगे तो ब्राउज़र में आप देखिए यहाँ पर पैडिंग यहाँ पर बढ़ चुका है। यहाँ पर देखिए पूरा डेटा का जो बाजू में यहाँ पर देखिए पूरा पैडिंग यहाँ पर बढ़ा है। और जैसे ही मैं इसे बढ़ाता हूँ तो बढ़ाने के बाद ये जो है आपको कुछ ऐसा दिखने लग जाएगा ये यहाँ पर। तो ये होता है पैडिंग। आप css का ही यूज़ करें, ये H T M L five में अभी css का ही यहाँ पर यूज़ किया जाता है एज table की प्रॉपर्टी में। पहले H T M L में बहुत सारे एट्रीब्यूट्स यहाँ पर टेबल्स में यूज़ किए जाते थे, हमने यहाँ पर एक ही बॉर्डर वाला ही हमने यूज़ किया। तो H T M L five में जो है हम रिकमेंडेड करेंगे कि आप H T M L five में css का ही यूज़ करें table tag के अंदर। आगे देखिए H T M L table width के बारे में। यहाँ पर आप table का विथ जो है वो डिसाइड कर सकते हैं। आप चाहे तो उसे परसेंटेज में दे सकते हैं या फिर पिक्सल में दे सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए width equal to hundred percent, width वाला जो यहाँ पर देखिए वैल्यू हंड्रेड परसेंट है और जो table में यहाँ पर दिया हुआ है table tag में। तो यहाँ पर इसे हम कैसे देखेंगे, आप चाहे तो यहाँ पे भी आप दे सकते हैं table में सीधा हंड्रेड परसेंट, लेकिन मैं यहाँ पे दे रहा हूँ इनलाइन css में यहाँ पर लिख रहा हूँ स्टाइल, ये इनलाइन css है। यहाँ पर आप अगर देखेंगे विथ मैंने दे दिया हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट तो ब्राउज़र का जो परसेंट है हंड्रेड परसेंट अगर वो अगर हम लिख दिए तो पूरे ब्राउज़र पे आपको ये शो होने लग जाएगा कुछ ऐसे। तो यहाँ पर H T M L table with colspan, तो कॉल स्पैन क्या होता है, आप जैसे ही एग्जाम्पल पे यहाँ पर देखेंगे तो आप देखिए आ, ये जो है ये वाली जो लाइन है यहाँ पर देखिए there is names in location, तो देखिए यहाँ पर जो डेटा है वो खाली है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अगर इसे अच्छे से अगर हम लिखेंगे तो कॉल स्पैन का यूज़ यहाँ पर कैसे होगा, आप देखिए नीचे मैं यहाँ पर जाता हूँ, ये वाला जो है वो डेटा है, यहाँ पर ये वाला जो है हमारा डेटा है। यहाँ पर मैं सिंपली यहाँ पर जब मैं कॉल लिखता हूँ, कॉल स्पैन, कॉल स्पैन मैंने जब यहाँ पर लिखा, ये जो लास्ट वाला जो tr है यहाँ पर आप देखिए ब्राउज़र में यहाँ पर देखिए डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, एक td, ये दूसरा td और तीसरे वाले में ये लिखा हुआ है। आप ब्राउज़र में देखिए, जैसे ही मैं रिफ्रेश करता हूँ, पहला td खाली है, दूसरा td भी खाली है, तीसरे td में मैंने ये लिखा हुआ है। अगर कॉल स्पैन में मैंने यहाँ पर थ्री दिया हुआ है, थ्री यहाँ पर मैंने थ्री लिखा हुआ है। जैसे ही आप इसे सिंपली अगर इन दोनों को आप अगर हटाएंगे तो देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा आपको दिखेगा। तो ये एक लाइन में यहाँ पर आ गया है, एक लाइन में यहाँ पर ये आपको दिखने लग गया है सिंपली। तो ये होता है कॉल स्पेन। तो आगे देखिए यहाँ पे अगर मैं स्टाइल करके वैसे टेक्स्ट इलाइन सेंटर कर देता हूँ तो आप देखिए वो सेंटर में भी आ गया। तो आप मल्टीपल कॉलम जैसे चार है पांच कॉलम है, अगर उसके जगह आप एक ही सेंटेंस अगर आप लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर सिंपली आप यहाँ पर फाइव कॉलम करके भी आप लिख सकते हैं और फाइव कॉलम की जगह ये वाला सेंटेंस आपका पूरा आ जाएगा। अब हम देखते हैं H T M L table with row span. अब ये क्या होता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जस्ट ब्राउज़र में मैं गया, मैं कह रहा हूँ कि ये जो दोनों डेटा है यहाँ पर इसका लोकेशन लिखा हुआ है दुर्ग भिलाई, तो मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं भिलाई को हटा देता हूँ और सिर्फ यहाँ पर दुर्ग रखता हूँ। तो देखिए ये पहला रो है और ये दूसरा रो है। अब इसे मल्टीपल जो रो है उसे हम एक में कैसे लिखेंगे वो आप देखिए। यहाँ पर मैं दो रो की बात कर रहा हूँ, तो जैसे ही आप यहाँ पर देखेंगे, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ देखिए, तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर जैसे ही मैं आया दुर्ग में, यहाँ पर मैंने लिखा row span यहाँ पर। अब row span लिखने के बाद मैंने लिखा टू, क्योंकि दो रो के बीच यहाँ पर हम मर्ज कर रहे हैं उसे, दो रो को एक में ही उसे कर रहे हैं, यहाँ पर लिख रहे हैं। तो जैसे ही आप ब्राउज़र में आप देखेंगे, देखिए कुछ ऐसा आ गया और यहाँ पर भिलाई जो है वो एक्स्ट्रा यहाँ पर ऐसे आपको दिख रहा है। लेकिन आप सिंपली क्या करेंगे, भिलाई वाला जो है उससे आप यहाँ पर हटा देंगे और जैसे ही आप यहाँ पर वापस आके देखेंगे, देखिए ये एक में आ गया, यहाँ पर दोनों जो है वो दुर्ग से हो गए। देखिए दो रो जो है वो कंबाइन होके एक में यहाँ पर दिखने लग गया। तो ये होता है अपना row span. अब हम देखते हैं H T M L caption tag के बारे में। तो कैप्शन क्या होता है, कैप्शन जो होता है वो जस्ट आपको table tag के बाद यूज़ करना पड़ता है। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए table tag है यहाँ पे, और table tag के जस्ट बाद हमने कैप्शन यूज़ किया है। यहाँ पर कैप्शन जो स्टूडेंट रिकॉर्ड करके यहाँ पर शो हो रहा है वो table का एक टाइटल होता है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखूंगा, आ, मैंने लिखा यहाँ पर कैप्शन, कैप्शन टैग मैंने लिखा यहाँ पर, और यहाँ पर स्टूडेंट रिकॉर्ड मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो स्टूडेंट रिकॉर्ड मैंने यहाँ पर जब लिखा तो आप जैसे ही ब्राउज़र पे इसे देखेंगे आप कुछ ऐसे दिखने लग गया ये।